बिहार का सियासी पारा इस वक्त सातवें आसमान पर है, क्योंकि चुनाव होने हैं। तेरह नवंबर को वोटिंग होगी बिहार के चार विधानसभा सीटों पर। इसमें से बेलागंज, इमामगंज, तरारी और रामगढ़ में चुनाव हो रहे हैं। चारों जगह मुकाबला बेहद टक्कर का है, जहां तेजस्वी यादव अपनी प्रतिष्ठा बचाने के लिए पूरी ताकत झोंक रहे हैं, वहीं nitish kumar की प्रतिष्ठा दांव पर लगी है। नीतीश और बीजेपी दोनों साथ में हैं, इसीलिए प्रचार बेहद आ, मेगा हो रहा है, काफी ज्यादा विशाल हो रहा है। कल विशाल जनसभा का आयोजन हुआ था बेलागंज में, जहां nitish kumar अपने पूरे सेना के साथ वहां पर पहुंचे थे और पूरी ताकत उन्होंने सुरेंद्र यादव के गढ़ में लगा दी थी। लेकिन इस चुनाव के बीच एक तस्वीर सामने आ रही है जो काफी कुछ बता रही है, काफी सवाल खड़े हो रहे हैं और चर्चा तेज हो गई है एक बार फिर से। nitish kumar के साथ, nitish kumar का साथ छोड़कर क्या डिप्टी सीएम चले गए हैं? बीजेपी और nitish kumar में सब कुछ ठीक नहीं है। बिहार की मैं बात कर रहा हूं, बिहार बीजेपी और nitish kumar में क्या खटपट शुरू हो गई है? क्योंकि आज nitish kumar एक कार्यक्रम में पहुंचे। पटना के बेली रोड में मौलाना अबुल कलाम आजाद की जयंती मनाई जा रही थी। मौलाना अबुल कलाम आजाद पूर्व शिक्षाविद, पूर्व शिक्षा मंत्री, उनकी जयंती जयंती के मौके पर एक राजकीय समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें nitish kumar तो पहुंचे, लेकिन उनके साथ एक भी डिप्टी सीएम नजर नहीं आए, जबकि इनविटेशन में दोनों का नाम था। बहुत बार ऐसा देखा गया है कि दोनों में से कोई एक डिप्टी सीएम जरूर CM nitish kumar के साथ मौजूद रहते हैं, या तो samrat chaudhary रहते हैं या फिर vijay sinha, लेकिन इस केस में एक भी डिप्टी CM nitish kumar के साथ नजर नहीं आ रहे हैं। तो बड़ा सवाल उठ रहा है और चर्चा तेज हो गई है पटना से लेकर दिल्ली तक कि आखिर सब कुछ ठीक नहीं है क्या, क्या खटपट हो गई है? अभी तो नड्डा आए थे, नड्डा समझा बुझाकर nitish kumar को गए हैं, लेकिन अब जो स्थिति सामने आ रही है, नड्डा की बात क्या डिप्टी सीएम दोनों जो है वो नहीं मान रहे या फिर nitish kumar से दोनों डिप्टी सीएम को दिक्कत है? तो ये बात है क्योंकि आ, जिस वक्त अभी चुनाव का माहौल है, तेरह तारीख को वोटिंग होनी है, इस वक्त तो साथ साथ नजर आने ही चाहिए, कोई भी कार्यक्रम हो कम से कम एक डिप्टी सीएम भी, लेकिन यहाँ पर एक भी डिप्टी सीएम नजर नहीं आ रहे हैं, तो बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। हालांकि नीतीश के मंत्री तो कुछ और ही कह रहे हैं। नीतीश के मंत्री कह रहे हैं कि बिहार की जो चार विधानसभा सीटें हैं, चारों पर एनडीए जीतेगी, चारों पर एनडीए का कब्जा होगा। रत्नेश सदा ने लालू को लेकर भी बड़ा बयान दिया है। सबसे पहले सुनिए रत्नेश सदा जो मद्य निषेध मंत्री हैं बिहार सरकार में, और उसके बाद आपको जयंत राज को सुनाएंगे।
छोटी छोटी सभाओं में भी।
उनकी भाषा सुनकर हमें हँसी लग रही है। चुनाव में एनडीए गठबंधन चारों का चारों सीट लेगी, इसमें कोई if but नहीं है, कोई if but नहीं है।
सुना आपने रत्नेश सदा को। अब सुनिए जयंत राज क्या कुछ कह रहे हैं। इनका भी यही दावा है कि चारों की चारों सीट एनडीए अपने खाते में लेगी, जीत दर्ज करेगी। तेजस्वी यादव की पार्टी और तेजस्वी यादव के गठबंधन को एक भी सीट हासिल नहीं होगी। सुनिए जयंत राज को।
और आप मान के चलिए कि एनडीए इस बार चारों सीट पर, जो उपचुनाव का क्षेत्र है, चारों सीट पर हम लोगों को बड़ा मजबूती से हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं और चारों सीट पर हम लोग चुनाव जीत रहे हैं।
झारखंड में भी चुनाव हो रहे हैं, लगातार ये कहा जा रहा है, प्रशांत किशोर ने भी बयान दिया है कि nitish kumar मुसलमानों की पीठ में खंजर घोंपने का काम किए हैं।
ये तो प्रशांत किशोर जी हम लोगों के साथ में रहे हैं, उनको अच्छी तरीके से पता है, लेकिन प्रशांत किशोर जी एक पार्टी नहीं, कॉरपोरेट कंपनी चला रहा है, तो वो तरह तरह से अपने हिसाब से अपना बयान देते हैं। कुछ लोगों को अपने साथ आकर्षित करने के लिए वो बयान दे रहे हैं, लेकिन इसमें सफलता उन्हें नहीं मिलने वाली जा रही है। और ख़ास करके मैं बेलागंज के बारे में बता देना चाह, चाह रहा हूँ। बेलागंज पे जो उम्मीदवार हैं प्रशांत किशोर के, वो भी तो हम ही लोगों के पार्टी के प-, पहले उम्मीदवार रह चुके हैं। तो इस बार देखिएगा कि उन पिछले चुनाव में या इसके पहले के चुनाव में जो उनको जितना वोट आया था, चाहे वो निर्दलीय चुनाव लड़े हों या किसी अन्य पार्टी से चुनाव लड़े, उससे कम वोट इस बार उस उम्मीदवार को आएगा। इस बार प्रशांत किशोर जी जिस जिस क्षेत्र में चुनाव लड़ रहे हैं वो चारों खाने चित होंगे।
झारखंड मुख्यमंत्री nitish kumar चुनाव प्रचार में अभी तक नहीं गए, पहले चरण का चुनाव होने वाला है।
हाँ, नहीं, मुख्यमंत्री जी की व्यस्तता है, मुख्यमंत्री जी की व्यस्तता है। आप देखिए, आप ही देख ही रहे हैं कि हर जगह मुख्यमंत्री जी को राज्य के कार्यों के लेके अन्य अन्य जगह राज्य में जाना पड़ता है, उनकी व्यस्तता रही होगी और कोई विशेष बात नहीं।
सर इधर देखिए।
तो सुना आपने, मंत्री जी तो कुछ और ही कह रहे हैं, लेकिन नीतीश का बॉडी लैंग्वेज और नीतीश के साथ दोनों डिप्टी सीएम में से कोई एक भी नजर नहीं आए, इस ये बात जो है ये सवाल खड़े कर रही है। आ, चुनाव का माहौल है, अभी तो उपचुनाव है, लेकिन उसके बाद चुनाव का माहौल शुरू हो जाएगा, जो विधानसभा चुनाव होने हैं अगले साल, उसके लिए। तो आपको क्या लगता है, क्या विधानसभा चुनाव से पहले नीतीश क्या कुछ खेला कर, कर सकते हैं? कमेंट करके हमें जरूर बताएं। ताजा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहें Darsh News।